लोकसभा चुनाव, आखिर क्यों नहीं जारी हुई यूपी भाजपा की सूची? यह है असली वजह। भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों की अपनी दूसरी बहुप्रतीक्षित सूची बुधवार देर शाम को जारी कर दी, लेकिन इस सूची में उत्तर प्रदेश की एक भी सीट शामिल नहीं है। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी की दूसरी सूची को लेकर उत्तर प्रदेश के वर्तमान सांसदों की धड़कनें बढ़ी हुई थी। फ़िलहाल बताया यही जा रहा है कि अब भाजपा की तीसरी सूची में उत्तर प्रदेश के प्रत्याशियों के नाम घोषित किए जा सकते हैं। इसी के साथ उत्तर प्रदेश में न सिर्फ़ भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान सांसद बल्कि एनडीए गठबंधन भारतीय जनता पार्टी ने बुधवार शाम को बहत्तर प्रत्याशियों की सूची जारी की है, जिसमें दिल्ली की दो लोकसभा सीट के लिए उम्मीदवार उतारे गए हैं। इसके अलावा दादर एवं नगर हवेली की एक, गुजरात की सात सीट, हरियाणा की छह, हिमाचल प्रदेश की दो, कर्नाटक की बीस सीट, मध्य प्रदेश की पाँच, महाराष्ट्र की बीस सीट, तेलंगाना की छह, त्रिपुरा की एक और उत्तराखंड की दो लोकसभा सीट के लिए प्रत्याशी उतारे गए हैं। जबकि इस सूची में उत्तर प्रदेश की किसी भी सीट पर प्रत्याशी घोषित नहीं हुआ है। भारतीय जनता पार्टी से जुड़े सूत्रों के मुताबिक चुनाव समिति की बैठक में उत्तर प्रदेश की सीटों को लेकर कोई चर्चा भी नहीं हुई थी। इसी वजह से उत्तर प्रदेश की सूची जारी नहीं की गई है। अगली चुनाव समिति की बैठक में तय होंगे उम्मीदवार। हालाँकि सियासी गलियारों में चर्चा इस बात की हो रही है कि कुछ प्रत्याशियों के नाम को लेकर असमंजस बना हुआ है। इसमें तीन प्रमुख सीटें शामिल हैं। जानकारी के मुताबिक एक सीट पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दूसरी पूर्वांचल और एक अवध की सीट भी शामिल है। हालाँकि इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता कहते हैं कि किसी भी सीट को लेकर कोई असमंजस नहीं है, बल्कि सभी सीटों पर जो निर्णय लिए जाने हैं उनकी प्रगति के आधार पर ही सीटों पर नाम फाइनल किए जाएँगे। उनका कहना है कि जल्द ही होने वाली चुनाव कमेटी की बैठक के बाद उत्तर प्रदेश की सीटों पर भी फैसला हो जाएगा। दूसरी सूची में तीन पूर्व मुख्यमंत्रियों को टिकट। इससे पहले भारतीय जनता पार्टी ने 2 मार्च को अपने उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की थी, जिसमें 16 राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों की एक सीटों के उम्मीदवार तय किए गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वाराणसी और गृह मंत्री अमित शाह के गांधीनगर से चुनावी मैदान में उतरने का ऐलान किया गया था। चौंतीस केंद्रीय एवं राज्य मंत्रियों के नाम भी पहली सूची में थे, जबकि भाजपा की दूसरी सूची में तीन पूर्व मुख्यमंत्रियों समेत नितिन गडकरी, पीयूष गोयल और अनुराग ठाकुर जैसे केंद्रीय मंत्रियों के नाम शामिल हैं। धन में शामिल दलों की फ़िलहाल अगली सूची आने तक धड़कनें बढ़ी रहेंगी।